नूमे हिंसा के बाद अब मामन खान के बयान पर भी स्यासी घमासान है मामन खान को लेकर मुख्यमंत्री मनौलाल का बयान सामने आया उन्होंने कहा कि सब बाते हमारे ध्यान में हैं जिसकी जो गल्ती है जिसने भी गल्ती किये उसको डंड मिलेगा मामन खान पर स्यासी तूफान सा आगया है मीडिया के सवालों में भी मामन खान का जिक्र है उनका बयान जो विधान सवा में था वो वायरल हो रहा है जब ग्यान चंद गुपता और हर्याना के ग्रहमंत्रिया निल्विश से इस बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने क्या कुछ कहा वो भी सुनी मन खान जी हैं चाहे वो मौनू मनेसर हैं जो भी इस घटना के लिए जिम्मेवार हैं उनको सक्ती से उनके साथ निपना चाहिए ताकि भविश में कोई ऐसा वो कृत ना कर सके और एक उनको लेसन मिलना चाहिए देखिए कोई भी हो छोटे से बड़ा तक जिसने इसकी साजिस की है जिसने इसकी इंजिनरिंग की है जिसने ये शिटन्तर रचा है जिसने जहर भोला है उसको हम आप नहीं करेंगे लेकिन हम पहले उसको बेरिकाब करेंगे हम तथ्यात्वक तरीकों से जो सामने आएगा जिसने भी ये शिटन्तर किया है उसको हम मामन खान का बयान और फिर मौनू माने सर का बयान उसका वीडियो कि मैं आ रहा हूं मेबात सब पहुंचिये मेबात इन बातों को लेकर कहा जा रहा है कि यहां से मामला गर्माया था हिंसा बढ़की थी मामन खान का वो कौन सा बयान था जो चर्चाओं में हैं जिसका जिक्र बार-बार किया जा रहा है जरा आप सुने यह क्या कारण है मैं आपको बताता हूँ इन गुंडों ने जो गोरक्षा के नाम पर मेवात में हमारे तीन लोगों की नए लड़के नोजवानों की जो मौत लिए जान लिए उसके जुम्मेवार को ने यह हरियोन सरकार है कि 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 मनेश्चर मुख्य मंतुर्य हैं क्यों लगा मेवादो आपको झरव को बेंद ये जरावता टूछो cioè तरह प्रड़ाइब आप जिरावस यह घ्राणा चाहता है यह मेवासियों को गी मैं इतना बड़ादमी हूं अब के मंतरी याद रखना यह मेवास गया इसकी प्यासी नाफोडी तो मेवास भी हम्ता कोल गाएगा इसने बहुत आठ्टनक उठा लेया मेवास में ती लड़को को कि हमारी जान ले लिए इसने गुमाता जैश्री राम मयाक भाई मोनुमाने शर्फ बजरंगल प्रांट गोरफ से परमुक बजरंगल हरियाना से सभी भाईयों को बड़ी खुशी के साथ बताया जा रहा है और हमारी पूरी टीम यात्रा में शामिल रहेगी तो सभी भाई जोरो सोरो से हो अचान देका परमुक श्री रामन का नाम लेकर और मेवा तियातर में बढ चनल कर सय दैगा उमाता जैश्रीरावी Ό, अधार बिजे पी शत्यपरकास जरापता जी जुट चुके हैं मामन खान का जो वीडियो चल रहा है रहा है उस्होराण उनकी भी बहस हुई थी नमस्कार सत्यपरकास जरापता जी को कि नमस्ते जी अपील आप भी कर रहें सभी कर रहें कि इस वक्त जरूरी है सोहाट बना रहना लेकिन यह नूमें इंसा भड़की कियों किसने आग लगाई है कानून अपना काम कर रहा है पुलिस अपना जाच करेगी क्यों भड़की है किसने बढ़का यो समझा करें में तो सिर्फ इतना यह जिससे में शांती रही और इन सब चीजों पर तो बाद में बात हो सकती है बस किसी तरह बाइचार रहे शांती वस्ता कायम रहे यह कहा जा रहा है कि मामन खान का जो बयान था उसने महल को गर्माया फिर मौनु माने सर का वहां पर आने की बात होना उसका वाइरल वीडियो इन लोगों की वेज़े से महल गर्मा रहा है देखेंगे कोई भी जब जमौर रेक्ति पद पर होता है मौनु माने सर को लेकर ये कहा जा रहा है बारवार कॉंग्रेस के विधायक दूसरे विधायक के कहा है कि सरकार मौनु माने सर को बचा रही है सरकार मौनु माने सर पर कारूई करने लिए तैया रहे है अगर मौनू मानेसर का बयान और मामन खान के बयान से लोग भड़के हैं तो सरकार ने उस पर कारवाई क्यों नहीं कि मामन खान पर पहले नंबर तो यह कि मौनू मानेसर कोई जनपरति में भी नहीं है कोई नेता नहीं है को जुमदार्पत भी नहीं है कि मामन खाई जिम्वार्पद पर वेठा वश्थी तो जब इनका बयान भढ़काने वाला था तो इन पर पहले कारवाई क्यों नहीं जब आपको अब लग रहा है कि इनके बयान से लोग भड़के हैं जांच का विशय है सदन के अंदर इनका प्रियूज है इनका अधिकार है लेकिन वह कहाना के अधिकार हो तो इसी वासना प्रियोंग नहीं करना चाहिए जिससे समाज में इंचा भड़के समादें तूसरे का बहरी हो बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए सत्य प्रकाश जरापता जी सत्य प्रकाश जरापता ये कह रहे हैं कि जाज का विशह है